के लिम दिखना हर female का सपना होता है लेकिन दिक्कत तो यह है कि females के पास वक्ति का होता है तो कही बार ऐसा होता है कि हम चाहते हैं लेकिन फिर भी पत्ते नहीं हो पाते और कई बर जिम में घंटो Zone बहाने के बाद भी आपके अंदर वर्क नजर नहीं आता तो फिर कुछ हल्की फुल की एक्सराइज करकर भी आप अपने पेट को अंदर कर सकते हैं जी हाँ यह संभव है कौनसी है वो एक्सराइज यह आपको बताऊंगी लेकिन इससे पहले शुरुवात करते हैं शो की अप अपनी तरफ अट्राक करना चाहते हैं आपको लगता है सालों बाद वह आपसे आकर्शत नहीं होते तो आप क्या कीजिए चलिए बताते हैं यह जो पाई मैं आपको बताने जारे हूं यह आपको शुकल पक्षे ही करना यानिकि अमावस्या के बाद पूनिमा तक के टाइम में एक पान का पता लीजिए उस पर चंदन और केसर का पाउडर मिलाकर रख दीजिए फिर दुर्गा माता जी की फोटो अपने सामने रखे और बैट कर वहाँ पर दुर्गा स्कुती में चंडी स्तोत्र का पाठ करें 43 डेस तक ना आपको यह रोज करना है पाठ करने के ब हजबन आपके साथ अभी नहीं रह रहे हैं तो आप उनकी फोटो के सामने भी जा सकते हैं पान का पता रोज जो आपको लेना है वो साबुत लेना है टूटा पूटा कटा पटा नहीं हो और रोज यह प्रयोग करने के बाद पान के पत्ते को अलग किसी जगह पर रख को लेकर जल प्रवाग करना है आप यह प्रॉब्लम जल्दी ही सॉल्व हुजाएगी तो आपको एक खास चिपकाने वाले टेप से रहात मिल सकती है हर लड़की बहुत ध्यान से सुने आगे बताने वाले हो पहले आपको स्लिम तो बना दू बिल्कुल फ्लाट वेस्ट और कमर के लिए आप क्या कीजिए आपको हर दिन आदा घंटा तेज तेज चलना होगा और जानते हैं और क्या करना होगा इसके साथ ही आपको एक कम और करना होगा वो यह कि हफते में कम से कम तीन बार आपको ऐसा करना होगा ताकि आपका metabolism इस लायक हो जाए कि वो शरीर के fat को कम कर सके दूसरी बात आपको हफते में कम से कम तीन बार abs बनाने के लिए exercise करनी होगी ताकि आपके शरीर का fat जमा न हो और आप अपनी physical fitness को बनाए रखे एक और बात जब आप abs बनाते हैं तो ऐसे में करते वे आपको दंड बैठक नहीं करनी है इससे क्या होगा इससे सिरफ आपकी hips flexible होंगे आपका पेट जो है वो इससे flat नहीं होगा पेट को flat बनाए रखने के लिए ये बहुत ही ज़्यादा जरूरी है कि आप कम शुगर लें बहुत कम लोग जानते हैं कि शुगर जादा लेने से fat बढ़ता है और tummy बाहर में करने लगता है लेहाजा शुगर कम लीजिए यूँ तो पेट को flat करने के लिए कई और आसन है लेकिन इसके लिए सबसे अच्छा आसन है कपाल भारती जी हाँ इसमें आपको जोर जोर से सांस लेते रहना है और पेट को अंदर बाहर अंदर बाहर करते रहना है इससे मास पेशियां तो मजबूत होती ही हैं साथ ही आपका पेट भी flat बनता है लेकिन बेहतर ये होगा कि आप ये आसन किसी expert की देखरेक महीं कीजेगा चलिए एक और टिप देते हैं अपनी diet में fiber की मातरा बढ़ाईए और bread, pasta, aloo, white rice ये सारी चीज़े कम कीजे अच्छा ये हैं कि आप brown rice खाईए, fresh fruit और vegetable भी आपके पेट को flat बनाने में काफी मददगार होते हैं